ओम्नमो परिहंताणं ओम्नमो सित्ताणं ओम्नमो आयरियाणं ओम्नमो पुवचायाणं नमो लोए संग सावूनं एसो पंच नमुक्तारों संग पावा पणा सडों मंगनाणं उच संगै सिंद्ध अणमं हवैं मंगलं समरो मंत्र भलो नवकार एछे चौद पुरवनो सार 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 सुख मां समरो दुख मां समरो समरो जिवस नेरार समरो मरता समरो समरो साउ संगात समरो मंत्र भलो नवकार एछे चौद पुरवनो दुख मां समरो आज तपस्वी राज श्री पारस्वनीजी महराज साब ने अठाई के पार्ण अठे तेरा अठाईयां पुरण की और आज उनका अठाई का अंतिम दिन हैं कल उनका पार्णा होने का है यहां बंबे में काफी भक्त हैं स्रीप पारस्वनीजी महराज साब के और हमेशा से जो उगर तपश्या करते रहते हैं लेकिन पारस्वनीजी महराज साब कभी भी अपनी तपश्या का आयोजन या डिक्लेरेशन नहीं करते हैं केवल आज पहली बार बहुत अधिक आग्रह होने पर और उनके जीवन की सबसे बड़ी तपश्या भी थी इस्टे कारण उन्होंने भक्तों के आग्रह को डाल नहीं पाया और आज मौत सव मनाने की उन्होंने मौन स्विक्रती दी दरसल में मेरा नाम शांतिलाल बापना है हम लोग धार जिले के छोटे से ग्राम नागदा के निवासी है पारस मौनी जी महरा साब मेरे बड़े भाई साब जिनका नाम बाबुलाल जी था और अभी इस वक्त वो उदै मौनी के रूप में पारस मौनी जी महरा साब के शिशिके साब उनकी पिच्चानों वर्षी की समयोंबर है हमारी भावी साब सोन बाई जो बाद में दिख्षित होके सोन बाई महासती बनी है उनका धार्मिक बहुत ही भावना थी और उनका समरपन पुरा धार्मिक जीवन था उनका परिवार जो है जो पियर का परिवार था वो भी बहुत धार्मिक परिवार था इसलिए उनकी धार्मिक साधना बड़ी कठोर थी उन्होंने एक वक्त चंपकमदी जी महारा साब विचरते हुए गुजराती संता हैं लेकिन बहुत ही विलक्षन पतिभा के संता थे गुजर उदर से मद धारजीले के भन्नावर ग्राम में उनका चातरमास हुआ चातरमास के दोरान पारसमनी जी के सांसारिक मामा थी उनकी बाद मे उनके पास दिख्शा हूए और इसके कारण हम माल्वा प्रांत के मद्रदेश के मद्य परदेश के जितने भी लोग हैं वो दीरे दीरे हाएसे हमारे दरूमें दीर मारा साथ की दिख्छा होई इसके कारा सारा परिवार इक द्रश्टश्टी से हमारा except for आदिवार गुजराज के अंदर दिक्षित हुआ हमारे भाई साब बावलाल जी उनके तीन पुत्र और तीन पुत्रें हैं और उनके अंदर सबसे बड़ी जो पुत्री है वो संसार में है लेकिन उसने अपनी दोनों बिट्गियों को जिन शाशन की सिवा के अंदर भेज कर दिया है उसके बाद में सबसे पहले जो हुआ पारस मुनी जी को जब थोड़ा छोटे थे पारस नाम था उनका सांसारी तब उनको विद्ध्याद्यन के लिए खंबात में पुद्यगरोदेव चंपक मुनी जी महरत साब के पास भेजा इनके साथ इनके बहिन जो बड़ी बहिन परमेला भाई उनको भी भेजा और धिरे से वहाँ पर उनके दिख्षित भावना बनी और बाद में खंबात के अंदर ही स्री परश मुनी जी की परमेला भाई महा सती इनकी बड़ी बहिन की और इनकी नानी जी का वहाँ पर दिख्छा हुआ उसके बाद धरे धरे धान्मिक वातावना बनता गया परिवार जोड़ता गया और जब पारस्मुनी जी की दिख्छा हो गई उसके बाद धान्मिक रूप से तो जड़े जुड़े हुए थे ही लेकिन आदित्यमुनी जो सांसारी के नाम जिनका अनोखिलाल जी था वो अपने व्यापार के अंदर शुद्धता से व्यापार करते थे लेकिन एक बार मंबे में वो मास्खमन 30 दिन का उप्वास कर रहे है थे अचानक किस्थानक के अंदर एक बड़ा कांच उनके उपर गिरा और कांच के हजारों टुकड़े हो गए लेकिन उनको खरोज भी नहीं आई सरीर पर तो खरोज नहीं आई लेकिन उनके दिमाग के अंदर खरोज आ गई और वेसे ही आते से ही उनने निन्ने कर लिया कि अब मुझे संसार में नहीं रहना है मुझे जिन साशन की सेवा में जाना है मुझे दिक्षा ग्रहन करना है उन्हें किस प्रकार से समझाया गया लेकिन उनकी अटोल भावना ऐसी जागरत हो गई कि उनने का मुझे दिक्षा ग्रहन करना ही है हमारे भावी साथ जो कबसे दिख्चा लेना चाहते थे लेकिन उनकी अवस्था की जश्थी से कोई भी सादूसंत और परिवार के जन्वी उनको ये अवस्था की जश्थी से कहते थे कि भाई अभी आप दिख्चा गरहन मत करो लेव अनुखिला एलडी की भाउना बनी कि मेरे को दिख्चा गरहन करना ही है तो हमारे भावी साथ सोन भाई ने उसको स्विकार किया और तत्काल उन्होंने निर्ने लेके गुरुदेव से चर्चाय की और इनके घर के अंदर वातावन बना और उसके जब उस समय इनके पुत्र इनकी पुत्री पुत्र जो आज फंकज मुनी के नाम से है इनकी पुत्री भाउना जो भावेशा जी महासात्य जी के नाम से इनकी पत्नी उनका ओ विबरल स्थरल सवभीमान साब्यमानी किंदू का है कि उनका इतना लगाओ था पारेवारी और अवस्था इतनी छोटी थी इन दोनों बच्चों को इतनी समझ भी नहीं थी लेकिन मातर प्रेम और पुत्र प्रेम के पिता के प्रेम के कारण इनका भी मन हुआ कि नहीं मुझे भी दिख्चा गरान करना ही भी हम पिता के साथ ही रहेंगे और हम भी दिख्चा हमारे भावी साब सोवन भाई मासती जी को ये एक आउसर मिल गया जो उनको दिख्चा देना नहीं चाहते थे संतलूग अवस्था के कारण जब उनके साथ में उनके सेवा के लिए उनकी पोती और भावू भी मिलने लगी तो गुरुदेव ने सहस्विकार कर लिया और ये गुरुदेव की सेवा में गए उनकी पुत्रवधू की और पुत्री भावना जी की इन तीनों की दिख्षा भावनागर के अंदर हो गई उसके बाद पारस्मनी पारस और अनोखिलाल ये दोनों भी संतकी सेवा में पारस्मनी जी के साथ ही थे अपने वरत का पालन कर रहे थे और उसके जब इनकी दिख्षा तैय हो गई तो इनकी भी दिख्षा निश्चित थी वो समय अमलनेर में चत्रमास निश्चित हुआ था पारस्मनी जी महरा साब का तो बहुत कम समय था लेकिन मैं सांसारी काका हूँ पारस्मनी जी का बाबुलाल जी का जो के आज उदैमुनी है उनका छोटा भाई हूँ मेरा भोत आगर था कि सबकी दिख्षा धार में ही हो लेकिन इनकी हमारी भावी साहब की दड़ इच्छा थी कि अब समय नश्चनी करते हुए मेरी दिख्षा अतिशिक्र हो जाए इसलिए उनकी दिख्षा भावनगर में ही दे दी गई और उसके बाद जब मैंने अति आगरा किया तो उनने गुरुदेव ने सदार मुनी जी महरा साब ने भी और पारस मुनी जीने भी स्विकार करके और धार के अंदर पदा रहे वहाँ पर आदित्यमुनी पंकच अनोखिलाल जिनको आदित्यमुनी नाम दिया गया और जिनको पंकच मुनी नाम दिया गया उनके धार के अंदर दिख्षा कराई गया आज पारस मुनी जी शुरू से थोड़े तेज सुभाव के थे बच्पन उनका हठ योगी जैसा था लेकिन यसे ही जब उन्होंने अपने गुरु की साथ रहे के चंपक मुनी जी महरा साब की इतनी अधीक सेवा की प्रकांड द्वान थे लब्दिधारी संत थे बहुत सिक्षित थे उनके प्रभा और कठोर अनुशाशन वाले थे इसलिए उन्होंने इनको कठोर अनुशाशन के अंदर घड़ा और कठोर अनुशाशन के बाद ये पारस जो हैं पारस मुनी बने इन उसके बाद जब ये संत बने तो धीरे धीरे इन्हों ने हमारे परिवार को खाली कर दिया आज हमारे परिवार से हमारे पारस्मुनी के सांसारिक पिता बाबुलाल जी दिख्षित नाम उदर्मुनी इनके छोटे भाई अनोकी लाल दिख्षित नाम आधित्यमुनी इनके दिख्षित नाम पक्गर्जमनी ये चारो संत हैं और उधर सत्यों में हमारे स्वानभाई महासती जी अब देव लोग हो गए परस्मनी जी के माता जी उसके बाद इनकी पत्नी और पुत्री और प्रमिला जी महासती जी सबसे बड़ी बहन जो इनके दिख्षा खंबात में ही परस्मनी जी के साथ होई थी आठ तो ये हैं और दो हमारी भाण जी हमारी सबसे बड़ी भाण जी जो है भती जी परस्मनी की सबसे बड़ी बेन संजली में रहती हैं गुजरात में उनने अपनी दोनों बेटीयों को शाशन की सेवा में दे दिया दिख्षित हुए इस तर हमारे ही परिवार से दिख्चित है और पारस मुनी जी के मामा करनामट परिवार वो स्यम सरदार मुनी जी महारा साब जो हैं गच्छा दिपती रहे उनके बाद में जब दिख्चा होई तो उनकी माता जी की भी दिख्चा हो गई उसके बाद उनकी एक बहन और ताराबाई की दिख्चा हुई और उनकी बेहन की लड़की अंगूर प्रभाजी की उनकी भी दिख्चा ऐसे चार उस परिवार से कुल चौदा लोगों की एक ही परिवार से दिख्चा है और पारेश मुनी जी महारा साब के अंदर तफश्चा का बड़ा उगर प्रभाव है वो हमेशा उनको आकरशित करके उनकी पिरणा से स्वम तो मास्खमन करते हैं उनने अभी तक अपने जीवन में 40 मास्खमन कर चुके हैं और कई एकातर दो तीन कई बार करते रहते हैं उनका जीवन पूरा तपश्चा सही बिता है ऐसे अनोखी लाल जी जीनका की नाम आदित्य मुनी ह उनने भी जब से जीख्चा ग्रहन किये वो भी दो दो हर चत्रमास्खमन करते हैं हमेशे एकातर करते हैं महुत तपस्वी संते हैं और इनके प्रभाव के कारण ये जिन शैशन की करपा है भगवान महाविर के बताया मार गहे और आचार्य भगवन्त की दी हुई कठोर हम भक्त है हम संसारी परिवार के होते हुए उनके बारे में जितना नहीं जानते हैं उत्ता आज उनके भक्त क्योंकि भक्त संततों जो है वो भक्तों का होता है स्रावक का होता है स्राविका का होता है उन्हीं गोगों का संत होता है और उन्हीं के प्रती समर्पित होता है आ अधिक से अधिक धर्मभावना प्रभाव बने अधिक से अधिक तब के अंदर लोग जागरोत हों जुड़े और ये लगाता है प्रयास चल रहा है। तबस्वी राज तो कहते ही हैं कई लोग तबस्वी सम्राड भी कहते हैं काफी तबस्षा में जीवन है उनका इस समय अधि कोई देखे उनके शरीर को तो उनके सारी पेंट की आते हैं ऐसी अलग-अलग दीख रही है शरीर के अंदर जैसे लगता है कि कुछ खून या माज सह में नहीं आता है और उनका ये जीवन ही है कि मेरा जीवन ही ये तब के अंदर बिते और मैं चाहता हूं कि भगवान महावीर के जिन शाषन के अंदर लोग आगे बड़े और तफशाय करें जिन शाषन की जो है दिन प्रतिदिन जो है ऐसे ही संतों के द्वारा जो है शाष पारस्मुनीजी के सहवा में जाइए उन से मिलिये उनको किसी की रिक्मेंड की ज़्रुरत नहीं है आप सिदे जाइए हरे एक से वो उसी प्रकार से प्रेम से बात करते हैं आपका किसी भी प्रकार के समाधान धार्मिक समाधान इत्या दीक्यादी के आवज़ चकता है पारस्मुनी जी को ये करुणा भाव उनके अंदर बहुत अधिक है वो चाहते हैं मेरे स्रावक स्राविका है सबका अच्छा से अच्छा समय बीते धार्मिक समय बीते इसलिए वो मारक दर्शन देने में हर वेक्ति को कोई भी उनके पास बिना संकोच जा सकता है उनसे पूरा समय ले सकता है और जो धार्मिक भावना रखता है उनके पती वे अधिक से अधिक समय देने को हमेशा तत्पार रहते हैं मेरा निविदन है कि अगर पारस्मुनी के मारे में हम आप और अधिक जानना चाते हैं तो सिधे उनसे शम्पर करिये मिलिये किसी तरह की रोक टोक नहीं है किसी तरह की सिफारिश की जरुष शाइल कि आऊश्चे का आवश्य क्ता नहीं है लेकिन यदि आप जैन धर्मा में रूची और धर्म में रूची रखते हो, मैं तो केवल जैन धर्म का नीटेता, धर्म में भी रूची रखते हो, तो पारसमुली जी महारा साप के संपरक्मा एक बार आवश्य पदारी है, साधार जैनेंद्र। पारसमुली जी ने आज के दिन को विशेश महत्व सभी के लिए दिया है, उनके जीवन के काल में उन्होंने अपने लगबक एकसष्ट वर्षों के वह मर्याद में उन्होंने लगबक अपने दिक्षा के 45 साल पूर्ण कर चुके है, और उनके कारिकाल में उनमें लगबक 40 मा पूरे कर चुके है, और इसी दर्मयान आज का दिन विशेश रूप से का जाता है, कि उन्होंने आठ आठ के बाद पारना, आठाई के बाद पारना, ऐसा लगबक 13 आठाई आज पूर्ण कर चुके है, ये जैन इतियास में, हमारे स्रवन संग के इतियास में ये प्रतम बा पारनी संग, यहां ये कारिक्रम आजवत किया, इसमें चंपक गुरु बक्त मंडल, चंपक स्वावी का मंडल, यहां के प्रमुक पदादिकारी गन, इन्होंने विशेश रूप से योगदान दिया है, मैं सभी का अभिनंदन करता हूँ, चाता हूँ कि ऐसे संतों की गरिम बढ़ाने हितू, जो प्रोचान आप देते हैं, यह सब के लिए उलेखनी ये बात होती है, आज भारत वर्ष में सभी जेगे से मध्यप्रदेश, महराष्ट्र, गुजराक तथा राजस्तान से काफी संक्या में स्रावक स्रावी का यहां है, फिर से एक बार उनका भी अभ ार हिए ऑ जो चात प्रोचा से एक टू पार आछर चा को स्यार नोचान से एक बार वीलाई पयास्तान का देंग रलेटन Nag 보ins, हैत दूर से एक बार उनका बार भी अवशतास्तान आप रहां है, आप स्वेते हैं, इसका है ऑपります, लिगलेगे बाले अलेगे इना सातना से और कर दो